मेरे प्यारे दोस्तों, मैं Ratna Bhushan, a friend motivator and guide to IAS aspirant, international motivational speaker, leadership trainer, CEO coach, political strategist and policy advisor. समाज को, देश को, परिवार को अगर मजबूत बनाना है और मजबूत बनाना है तो अपने अंदर ईमानदारी, चरित्र और ज्ञान का विकास करें। ईमानदारी, चरित्र और ज्ञान का विकास करें। ईमानदारी, चरित्र और ज्ञान का विकास करें। ये आपके हाथ में है, ये एब्सोल्युटली आपके हाथ में है और आप कर सकते हैं। गैलीलियो ने 300 से अधिक वर्ष पहले यह कहा था, आप किसी आदमी को कुछ सिखा नहीं सकते, आप किसी आदमी को कुछ सिखा नहीं सकते, आप सिर्फ उसे अपने अंदर में, उसे अंदर से सीखने में मदद कर सकते हैं। जैसा लॉर्ड चेस्टरफील्ड ने अपने पुत्र से कहा था, संभव हो तो दूसरे लोगों से ज़्यादा बुद्धिमान बनो, परंतु यह बात उनसे मत कहो। संभव हो तो दूसरे लोगों से ज़्यादा बुद्धिमान बनो, परंतु यह बात उनसे मत कहो। सुकरात ने एथेंस में अपने अनुयायियों से बार-बार कहा था, मैं केवल एक ही बात जानता हूँ और ये कि मैं कुछ नहीं जानता। मैं केवल एक ही बात जानता हूँ और वो ये कि मैं कुछ नहीं जानता। बहुत सारे लोग होते हैं, थोथा चना बाजे घना, थोड़ा ज्ञान ना हो गया कि अपने आप को, अपने आप को एनसाइक्लोपीडिया ही समझने लगे। इसलिए दोस्तों, ज्ञान को बढ़ाओ, बुद्धिमत्ता को बढ़ाओ, लेकिन कहो मत, कहो मत। सो आज का जो न्यूज है, दैनिक जागरण और नवभारत टाइम्स से मैंने लिया है। पैतृक संपत्ति में, पैतृक संपत्ति में बेटी जन्म से है बराबरी के हकदार, सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट ने अपने अहम फैसले में हिंदू उत्तराधिकारी अधिनियम की व्याख्या करते हुए बेटी को, बेटी को पैतृक संपत्ति पर बराबरी के हक से वंचित नहीं किया सकता। बेटी चाहे हिंदू उत्तराधिकारी कानून 1956 में हुए संशोधन से पहले पैदा हुई हो या बाद में, उसे बेटी के समान बराबरी का हक है। यह संशोधन 2005 में हुआ था। इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि कानून में संशोधन के समय पिता जीवित थे या नहीं। सुप्रीम कोर्ट के ये दो फैसलों, प्रकाश बनाम फूलमती, प्रकाश बनाम फूलमती और दनम्मा उर्फ सुमन सरपुर बनाम अमन 2018 में विरोधाभास के बाद कानूनी व्यवस्था तय करने के लिए मामला तीन न्यायाधीशों को भेजा गया था। कोर्ट ने मंगलवार को दिए फैसले में कहा कि कानून लागू होने की तारीख 9 सितंबर 2005 से पहले पैदा हुई बेटी भी संपत्ति पर अधिकार का दावा कर सकती। एक ही शर्त होगी कि वह संपत्ति 20 दिसंबर 2004 से पहले किसी कानूनी बंदपंथ के द्वारा बिक्री, वसीयत या अन्य किसी तरह से समाप्त न कर दी गई हो। न्यायमूर्ति अरुण मिश्रा, एस अब्दुल नजीर और एम आर शाह की पीठ ने फैसले में कहा कि चूंकि बेटी चूंकि बेटी को जन्म से संपत्ति पर अधिकार प्राप्त होता है, इसलिए संशोधित कानून लागू होने की तिथि को पिता का जीवित होना जरूरी नहीं। यह स्पष्ट किया गया है कि संपत्ति के मौखिक बंटवा बंटवारे की कोरी दलीलें स्वीकार नहीं की जा सकती। कानून की धारा छः पाँच के मुताबिक संपत्ति का बंटवारा रजिस्ट्रेशन एक्ट के तहत रजिस्टर्ड डीड से होना चाहिए या फिर कोर्ट की डिग्री से। अपवाद के मामले में संपत्ति बंटवारे को दलीलें अन्य सहयोगी दस्तावेजों सबूतों के आधार पर स्वीकार किया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने सुनाया था विरोधाभासी फैसला।
बेटियों को बेटियों की पैतृक संपत्ति पर हक देने के हिंदू उत्तराधिकार संशोधन कानून की व्याख्या करते हुए पूर्व में सुप्रीम कोर्ट की दो न्यायाधीशों की पीठ ने प्रकाश बनाम फूलमती केस में कहा था कि संशोधित कानून की धारा छः पूर्व से लागू नहीं होगी। यह धारा तभी लागू होगी जब कानून संशोधन की तारीख को पिता और बेटी दोनों जीवित हों। इस फैसले का मतलब क्या है? सुप्रीम कोर्ट ने हिंदू अविभाजित परिवार में बेटियों के पैतृक संपत्ति पर हक के कानून के पेश से संबंधित व्यवस्था स्पष्ट करते हुए फैसला सुनाया। अदालत ने कहा कि बेटियों को कानून कानून से मिले संपत्ति के हक से वंचित नहीं किया जा सकता। असर क्या होगा? सुप्रीम कोर्ट ने हिंदू उत्तराधिकारी कानून को नए सिरे से व्याख्या की। अदालत का कहना है कि बेटी हिंदू अविभाजित परिवार की संपत्ति में बेटे के समान ही सहभागी है। इससे पैतृक संपत्ति में बेटी को भी समान अधिकार मिलेगा। इसकी जरूरत क्यों पड़ी? सुप्रीम कोर्ट के ही दो फैसलों में विरोधाभास के बाद यह मामला तीन न्यायाधीशों को भेजा गया था। कोर्ट में मुद्दा यह भी था कि संशोधित कानून पूर्व से, यानी संशोधन के पहले से लागू होना या संशोधन बाद से। सर्वगुण संपन्न कृष्ण, सर्वगुण संपन्न कृष्ण हर युग में ऐसे महापुरुष हुए जिन्होंने मर्यादा के पद पर चलकर हमें ईश्वरीय पद प्रदान करने का संदेश दिया। भगवान विष्णु के अवतार श्री कृष्ण भी ऐसे ही एक अभिभूति हैं। उनके जन्म से लेकर महाप्रयाण तक जीवन का चमत्कारों से भरा है। आवश्यकता पड़ने पर उन्होंने साम दाम दंड भेद का उपयोग किया। इस कारण कई बार लोक निंदा सहकर भी धर्म और भक्तों की रक्षा की। प्रत्येक भूमिका को उन्होंने बड़ी पूरी पूरी निष्ठा से निभाया। उनमें हर वह गुण है जो किसी महाभी महापुरुष पे वांछनीय है। कृष्ण की प्रज्ञा हर्ष और विषाद में स्थिर रहती है, इसलिए इसलिए वह स्थित प्रज्ञ कहलाते हैं। कृष्ण ने बचपन से ही अत्याचार का विरोध किया, फिर से फिर भी अपना चंचल और मधुर स्वभाव नहीं छोड़ा। उन्होंने एक और सफल नायक की भूमिका में द्वारिका को बसाकर कुशल निर्माता होने का परिचय दिया, तो वहीं विराट रूप देखकर विध्वंस की चेतावनी भी दी। अर्जुन, द्रौपदी और सुदामा के प्रति निश्चल प्रेम दर्शाया, लेकिन जरूरत पड़ने पर जयद्रथ, जरासंध और दुर्योधन को मारने के लिए छल करने में संकोच भी नहीं किया। कृष्ण बुद्धि और शक्ति के अद्भुत संतुलन के सबसे बड़े प्रतीक हैं। युद्ध के मैदान में, युद्ध के मैदान में निराश अर्जुन को गीता का ज्ञान देने वाले कृष्ण महायोगी, गुरु और कर्म सिद्धांत के महान समर्थक हैं। बाल्यकाल में राक्षसों का अंत हो या अद्भुत शासनकाल या कुरुक्षेत्र का रक्तरंजित युद्ध, सगे संबंधियों का विध्वंस हो अथवा मित्रों संबंधियों के साथ हास्य विनोद, जल में कमल को की तरह विरक्त रहना कृष्ण से बेहतर कोई नहीं जानता। किसी प्राणी में कला की संख्या से उसकी श्रेणी तय होती है। सामान्य मनुष्य में पाँच तो पाँच तो भगवान के मानव अवतारों से अधिक कलाएं।